नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। तो दोस्तों, नए नए ड्राइवर की वैकेंसीज़ के लिए, ट्रेड्समैन की वैकेंसीज़ के लिए और सभी तरह की सरकारी जॉब्स जो आपको दूसरे चैनल पे देखने को नहीं मिलती, जो ड्राइवर की होती है, ट्रेड्समैन की होती है, ग्रुप डी की होती है, ठीक है, तो ये सभी जॉब्स, हेल्पर वगैरह की जॉब्स आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेगी। इसलिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल यूनिक है। जो जॉब्स दूसरे यूट्यूब चैनल अपना फ़ायदा कमाने के लिए नहीं लाते हैं, वही जॉब्स की अपडेट हम हमारे यूट्यूब चैनल पर लेके आते हैं, ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिले और आप अपनी मनपसंद जॉब और उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों, ऐसे ही एक जॉब की डिटेल्स हम लेके आए हैं आज फिर। दोस्तों, water carrier आपने एक नाम सुना होगा। अब जब भी किसी वैकेंसी का फॉर्म भरते हैं तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। जैसे ट्रेड्समैन की आपने वैकेंसी भरी अभी हाल ही में ssb की, सशस्त्र सीमा बल की, तो उसमें बहुत सारे ऑप्शन थे, कुक, बार्बर, ठीक है, और आपके जो अदर जो ट्रेड्स होते हैं, ठीक है। लेकिन उसमें एक नाम बहुत ही फेमस है और वो है water carrier. अधिकतर वैकेंसियों में इस water carrier में पोस्ट ज़्यादा होती है, ठीक है। जैसे कि अभी अगर 800 पोस्ट है टोटल, तो उसमें से 300, 400, 500 वैकेंसियाँ water carrier में होगी। बहुत सारे युवा बिना देखे, बिना समझे, बिना जाने कि water carrier क्या होता है, इस वैकेंसी में फॉर्म भर देते हैं और बाद में पछताते हैं। तो दोस्तों, आज हम जो वीडियो लेके आए हैं इसमें हमारा मेन लक्ष्य यही है कि कैसे आज जो है नए नए युवा जो पहली बार फॉर्म भरते हैं या फिर किसी ट्रेड्समैन में फॉर्म भरते हैं और water carrier में फॉर्म भर देते हैं, तो कैसे उस वैकेंसी को पास किया जाए, क्या रणनीति रहनी चाहिए, water carrier होता क्या है, कौन-कौन से इसमें काम करने होते हैं और जब आप वैकेंसी देने जाते हैं तो कौन-कौन से फेस आपको सामना करना पड़ता है, कौन-कौन से चरणों का आपको सामना करना पड़ता है, ठीक है। तो दोस्तों, water carrier की बात मैं करूं तो water carrier क्या होता है। water carrier दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं कि पानी को इधर से उधर ले जाना, पानी भर के इधर डालना या फिर पौधों में डालना, पानी की सप्लाई करना, तो ये water carrier होता है, तो ये नहीं है दोस्तों, आप गलत समझ रहे हैं। water carrier का काम होता है कुक की सहायता करना, या एक तरह से आप बोल दे कुक, वहाँ पे कोई सहायता नहीं की जाती है। आप नए नए हैं, अगर आप वैकेंसी पास करके जा रहे हैं तो आपको सहायता में नहीं रखेंगे, वो आपसे काम करवाएंगे सारा, और अगर गलत करेंगे तो दो गालियाँ सुनाएंगे। तो मेरा एक्सपीरियंस है, पर्सनली एक्सपीरियंस है, मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक जाके आया हूँ वापस। लास्ट फाइनल मेरिट में मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया था, आरपीएफ की बात कर रहा हूँ मैं, और भी अधिकतर बहुत सारी वैकेंसियों में मैं ट्रेड्समैन के जो trade test होते हैं वो दे के आया हूँ, चाहे आपकी आर्मी हो गई हो, सीआरपीएफ हो गई हो, सीआईएसएफ हो गई हो, या आपकी पुलिस विभाग हो गया हो, ठीक है। तो ट्रेड्समैन का फॉर्म बहुत कम युवा भरते हैं, ठीक है, क्योंकि अधिकतर जो बारहवीं पास हो जाते हैं वो समझते हैं कि हमारा लेवल की जॉब नहीं है, लेकिन मैं मानता हूँ सबसे बढ़िया जॉब यही है, ठीक है।
अब इसमें जो water carrier है उस पोस्ट की बात करते हैं तो water carrier में दोस्तों फॉर्म भरना अच्छा है, लेकिन वही व्यक्ति फॉर्म भरे जिसको पता है कि water carrier होता क्या है और क्या क्या फेस, कौन कौन से चरण उसको आगे सामना करना पड़ेगा। तो दोस्तों मैंने जैसा कि बताया कि water carrier एक कुक का कार्य करता है, कुक की सहायता करता है। जो भी जिस भी डिपार्टमेंट में आप फॉर्म भर रहे हैं तो उस डिपार्टमेंट में जो भी आपका किचन का काम होगा, मेस का काम होगा, जिसमें आपको रोटी बनाना, सब्जी बनाना, सलाद काटना, जो भी किचन वाले जो कार्य होंगे वो आपको करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले तो आप तैयारी कर लें, ये सोच लें कि आपको काम का क्या करना है, कुक का करना है, ये दिमाग में बना ले। वहाँ जाके आप भौचक्का ना हो जाए कि भाई हमसे ये trade test में क्या करवा रहे हैं। अब trade test की भर्ती जो होती है सबसे मुश्किल नौकरी होती है। ये मैंने क्यों लिखा थंबनेल में? दोस्तों आप देख रहे होंगे कि थंबनेल में मैंने लिखा है कि ट्रेडमैन की जो भर्ती होती है उसमें सबसे मुश्किल होती है water carrier की जॉब। तो ऐसा मैंने क्यों लिखा है? क्योंकि सही में ये मुश्किल होती है दोस्तों। कैसे? तो ऐसे कि आपको इस भर्ती में एग्ज़ाम देनी है, रनिंग पास करनी है, ठीक है, जो सब दूसरी भर्तियों में होता है। लेकिन इसमें एक और चीज़ आती है क्या? trade test देना। trade test बहुत ही बड़ी चीज़ होती है। जिन विद्यार्थियों ने अभी तक एक भी बार trade test नहीं दिया है वो वहाँ जाके मतलब यूँ सोचते हैं कि कैसे मैं इसको क्वालिफाई करूँगा। तो trade test देना मतलब आपको उस ट्रेड में, जिस ट्रेड में आपने फॉर्म डाला है, उस ट्रेड का एक टेस्ट होता है, एक स्किल टेस्ट होता है, जिसको आपको क्वालिफाई करना होता है। और water carrier में भी आपका स्किल टेस्ट होता है। तो इसमें क्या करना होता है कि आपके जो अधिकारी लेवल के 3 से 4 ऑफिसर्स वहाँ पे होते हैं, एक पूरा सेटअप जमाया जाता है जिसमें आपको मेस के सभी सामान होते हैं, ठीक है, गैस, चूल्हा, कढ़ाई, तवा, लाइटर वगैरह सब कुछ, और सभी आपको जो आइटम होते हैं बनाने के लिए वो भी दिए जाते हैं। आटा दिया जाता है आपको, सब्जी के सभी चीज़ें होती है, सब्जी दाल वगैरह जो भी सब्जी आपको वेजिटेबल बनाना आती है वो वगैरह सब आपको अंदर बुलाया जाता है और आपको सभी को अपने अपने सेटअप पे खड़ा होना है। बहुत सारे काउंटर होते हैं, अपने अपने काउंटर पे खड़ा होना है, ठीक है। दस दस पाँच पाँच लड़के अंदर भेजे जाते हैं उस काउंटर में, ठीक है। अधिकारियों के बीच अधिकारी जो हुक्म दे दें कि आपको भाई ये बनाना है, चाहे आपको आटा गूंथना है और रोटी बनाना है, तो आटा गूंथ के आपको रोटी बनाना है, सब्जी बनाना है, सलाद काटना है या फिर आपको ऑमलेट बनाना है, जो भी इंस्ट्रक्शन अधिकारियों के द्वारा दिया जाता है वो आपको कंप्लीट करना होता है। तो जैसा कि मेरा एक्सपीरियंस है, तो मैं गया था तो उस समय अधिकतर क्या होता है कि इन वैकेंसियों में फॉर्म होते हैं, दस हज़ार बच्चे एक दिन एग्ज़ाम देने आ रहे हैं, तो उनको इतना संभव नहीं हो पाता कि वो एक बच्चे से रोटी आटा गूंथवाए फिर रोटी बनवाए, ठीक है, सब्जी बनवाए। तो वो क्या करते हैं, छोटे छोटे काम देते हैं, सलाद काट दो, ठीक है, आटा गूंथा हुआ है तो रोटी बना के बताओ। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, आपका परफेक्शन होना चाहिए। रोटी अगर आप बना रहे हैं तो रोटी कैसी बननी चाहिए आपकी, गोल होनी चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल राउंड गोल और फुगी हुई मोटी रोटी, तो आपका सिलेक्शन पक्का है।
बिल्कुल थोड़ी बहुत जल रही, बिल्कुल भी नहीं जलनी होनी, जली होनी चाहिए और मोटी रोटी होनी चाहिए, फूक जानी चाहिए वो। तो ये मेरा रोटी का एक्सपीरियंस है। उसके अलावा सब्ज़ी देख लीजिए आप, सब्ज़ी भी आपको अच्छी बनानी है, सभी चीज़ें आपके पास रहती है, वहाँ पे हड़बड़ी नहीं करनी है, ठीक है। बहुत सारे व्यक्ति क्या करते हैं कि बनाते बनाते हैं, किसी का तवा, तवे क्या होते हैं, बड़े होते हैं, भट्टी होती है नीचे और उसके ऊपर बड़े तवे होते हैं और लाइटर भी होता है, वो आपके आधे हाथ इतना लंबा लाइटर होता है, आपसे पकड़ा भी नहीं जाता है। तो ऐसे इंस्ट्रूमेंट होते हैं, लेकिन आपको घबराना नहीं है, आराम से संयम से काम लेना है। बहुत सारे बच्चे बर्तन गिरा देते हैं, भड़का बुड़की कर देते हैं, तो ऐसे काम नहीं करना है, ठीक है। आगे बात करते हैं कि कैसे पहली बार में इस एग्ज़ाम को पास करें। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप एग्ज़ाम की रिटर्न की तैयारी करिए, ठीक है। रिटर्न की तैयारी के साथ साथ आपको रनिंग भी करना है, जितनी आपकी आपने अप्लाई किया है उसमें रनिंग की आवश्यकता है उतनी रनिंग भी आपको कंप्लीट करना है। और तीसरी आपको trade test की तैयारी भी कर लेना है, ठीक है। अगर आपने water carrier से अप्लाई किया है तो आप डेली रोटी बनाने की प्रैक्टिस कीजिए, चार पांच सब्जियां सीख लीजिए, चावल कैसे बनाते हैं चावल बनाना सीख लीजिए, ऑमलेट बनाना सीख लीजिए। जो आपके जो सलाद होते हैं जैसे गाजर हो गई, मूली हो गई, ठीक है, प्याज हो गए, टमाटर हो गए, ठीक है, या नींबू हो गए, इन सबको कैसे काटते हैं और स्टाइल में कैसे काटते हैं वो सब भी जान लीजिए। तो ये आपकी चीज़ हो गई water carrier में पहली बार में कैसे पास करें इसको। और दोस्तों लास्ट में इसकी वैकेंसी निकली निकलती, मतलब वैकेंसी क्या, मेरिट लिस्ट निकलती है। तो मेरिट लिस्ट में वही पास होता है जिसके एग्ज़ाम में अच्छे नंबर हो। तो एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाना बहुत ज़रूरी है। और आगे हम बात करें कि इस नौकरी के फ़ायदे क्या है। तो नौकरी जो है उसके फ़ायदे तो बहुत सारे हैं दोस्तों, मैंने भी इसीलिए आवेदन किया था। सबसे पहली बात कि ये जो नौकरी है ये इतना लोडिंग नौकरी नहीं है। अगर आप जैसे कोई जीडी में अप्लाई करते हैं तो आपको चौबीसों घंटे ड्यूटी करनी पड़ती है, इसमें ऐसा नहीं है, सिर्फ दो घंटे सुबह, दो घंटे शाम को, ठीक है। दो घंटे आपको सुबह देने हैं खाना बनाने के लिए, दो घंटे शाम को, उसके अलावा दिन में आप बिल्कुल फ्री, ठीक है। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं किसी अन्य वैकेंसी की या किसी अन्य जॉब की तैयारी भी अगर आप कर रहे हैं साथ साथ में, तो आप इसके साथ कर। तो दोस्तों मेरा कहना यही है कि आप इसमें आवेदन करें, लेकिन जान लें कि कैसे वैकेंसी होती है, कैसे इसमें पास हो जाता है, कौन-कौन से चरण होते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको सभी चीज़ें बता दी है। आपको एग्ज़ाम देनी है, एग्ज़ाम पास करनी है, अच्छे नंबर से पास करनी है, ठीक है। आपके बाद उसके बाद जो फिजिकल होता है, जो रनिंग वगैरह जो होती है वो आपकी क्वालिफाई होती है, क्वालिफाइंग नेचर होती है, वो आपको पास करनी होती है। और उसके बाद आपका trade test होता है जो मस्ट क्वालिफाई होता है, ठीक है, मतलब उसको आप पास करना ही है, नहीं तो आप बाहर हो जाएंगे, ठीक है। तो उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और लास्ट में फाइनल मेरिट लिस्ट होती है। तो ये आपका एग्ज़ाम प्रोसेस होता है, ठीक है। इस एग्ज़ाम प्रोसेस को आप क्वालिफाई करके इस नौकरी को पा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया नौकरी है, टाइम कंज्यूमिंग नौकरी है। दो दो चार घंटे आपको टोटल दिन में देने हैं, उसके अलावा आप दूसरा अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। चाहे आप अपने जानू से बात करें या फिर पढ़ाई करें, कुछ भी काम करें, लेकिन नौकरी में आवेदन करें और पास करें। मुश्किल नौकरी इसीलिए क्योंकि इसमें trade test होता है जो कि मुश्किल होता है, क्योंकि water carrier नाम ऐसा है कि बच्चे सुन के डर जाते हैं। तो डरे नहीं, पहले पूरी प्रोसेस जानें और हमारे यूट्यूब यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें, ताकि समय समय पर जो भी water carrier की नौकरी आती है या ट्रेड्समैन की जो वैकेंसी आती है, ड्राइवर की वैकेंसी आती है, छोटी छोटी जो नौकरी आती है जिनमें आपको चांस मिलते हैं पास होने के और सरकारी नौकरी में आने के, तो वो वैकेंसी हम लेके आते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। बड़ी बड़ी वैकेंसियाँ वो तो खैर आपको सभी जगह मिल जाएगी यूट्यूब पर, लेकिन जो छोटी छोटी वैकेंसियाँ हैं जिनमें आपको पास होने के चांस होते हैं और वो ऑफलाइन निकलती है, ऑनलाइन निकलती है, ठीक है, और जिन पे दूसरे यूट्यूब चैनल ध्यान नहीं देते, वो हमारे यूट्यूब चैनल पर दिखाई जाती है, बताई जाती है, डिटेल दी जाती है और आपको पास करने के लिए क्या रणनीति होनी चाहिए वो बताई जाती है। तो ठीक है, अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।